Instagram पर काफी ज़्यादा बंदों को एक प्रोब्लम आ रही है Account Status को लेके Account Status में उनको कुछ ऐसी प्रोब्लम आ रही है Remo Content के आगे एक Error आ रहा है And What Can't Be Recommended के आगे भी एक इस तरह से Error आ रहा है तो guys, देखो Remo Content क्या होता है Remo Content का मतलब होता है जब आपके Account पर Community Guidelines लगता है आपको Monetization Status में जाने है Then यहाँ पर आपको Community Guidelines नजर आएगा अगर Community Guidelines के आगे 0 आ रहा है तो आपके Account पर कोई भी Community Guidelines नहीं है और अगर Community Guidelines के आगे 0 नहीं है 1, 2, 3 इस तरह से लिखा हुआ रहा है तो उतना आपके Account पर 1, 2, 3 इस ट्राइक लगा हुआ है तो Remo Content के आगे आपको Error बना हुआ नजर आएगा अब इसको हटाना कैसा है वो भी मैं आपको बताना वाला हूँ इसके बाद है What Can't Be Recommended यह कब लगता है जब आपके Account पर Community Guidelines लगता है तो उससे आपके Account पर कोई भी फरक नहीं पड़ता है वही पर अगर आपको नीचे वाला जो है ना Can't Be Recommended यह होता है Recommendation Guidelines अगर Recommendation Guidelines आपके Account पर एक बार लग जाती है ना तो 90 दिन के लिए आपके जो followers है वो decrease होना स्टार्ट हो जाते है और आपका Account बिलकुल भी गुरो नहीं करता इवन आप जो भी Reels पोस्ट करते हो तो वो Reels आपके followers को ही दिखाया जाता है अनोल को मतलब Explore Page, Reels Page, For You Page और फिड सेक्शन में कहीं पर भी आपकी वीडियो नहीं दिखाया जाती जो आपके followers होते है वो ही देख पाते है और जो non followers होते है वो आपकी वीडियो नहीं देख पाते है और इससे आपको ये भी नुक्सान होते है आपकी Reels वीडियो भी वाइरल नहीं होती आपकी Reels वीडियो पर for example average 10,000 पर Reels पर आते है और recommendation guidelines लगने के बाद automatic आपकी Reels पर 5,000, 4,000 इस तरह से views आएगे आपकी Reels के views भी down हो जाएगे आपकी Reels viral भी नहीं होगी आपके account की जो growth है वो भी बन हो जाएगी अब इस problem का solution क्या है इसके बारे में आपने YouTube पर बहुत जादे researching कर लिया होगा और काफी बड़े बड़े YouTube के आपने वीडियो भी देख लिया होगा बट आज मैं आपको एक बात clear करता हूँ इस topic पर किसी भी YouTube ने practically work नहीं किया है मैं practically ये वीडियो लेकर आपके सामने हादिर होगा हूँ देखो मैंने पहले कुछ account पर काम किया है जिन पर million of followers है मैंने देखो इस account पर काम किया है इसके बाद मैंने इस account पर काम किया है इसका लवा मैंने इस account पर काम किया है और इस account पर भी काम किया है मैंने 4-5 बड़े बड़े account पर काम किया है जिन पर committee guidelines लग गया था अब इन account से committee guidelines हट चुका है तो देखो जब आपको account पर committee guidelines लगता है एक बार committee guidelines लगने के बाद and recommendation guidelines लगने के बाद आपको committee guidelines में जाना है आपको अपने mobile में account status में जाना है जैसे ही आप अपने account status में जाता हो तो वहाँ पर आपको committee guidelines लगा है simply उस पर click कर देने है तो first time वहाँ पर आपको request का option मिलते है त So request पर click करके आपको request कर देने। फिले कर देने रिवीव में जाते है और जैसा ही लिवीव में जाते है इस तरह आपको recommendation guidelines को request करने है जब आप request कर देतो इसके बाद वो review में जाते है इसके बाद एक reply आते है जोनल बहुत बार ऐसा होता dor Instagram का जो एल्गरान। में वो मसीन है वो आपको फैंक इस्ट्राइक भी दे देती है तो जब आप रिक्वेस्ट करता हो तो रिवियू में जाता है और रिवियू में जाने क्या है तो इंस्टाग्राम अपनी जो कमेटी गायडलेंस में जाता है उसके बद मैं लिख कर देता हूँ कहई पर सिगनेचर करवा लो रिकोमेंडेशन guidelines and committee guidelines कोई भी नहीं हटवा सकता, दुनिया की कोई भी ताकत नहीं है, अभी तक भाई मैंने बहुत ज़्यादे researching कर ली पिछले कुछ महींने से मैं इसी topic पर काम कर रहा हूँ, तो मैंने बड़े-बड़े account पर काम किया है, देखो अगर आपके account पर remote content आ रहा है, उसके सामने error आ रहा है, ये है आपके account पर committee guidelines लगा हुआ, तो ये पूरे एक साल बाद सही होगी हाँ जी, उस पर आप expired time देख सकतो, जब आप remote content पर click करतो, committee guidelines आता है उसके click करके देखो, कौन सी date में और कौन से मंद में लगी हुई है, उसके according आप one year जोड़ो, one year बाद आपकी जो committee guidelines है वो remove होता है, तो remote content के आगे जो error आता है, ये one year बाद हटता है, उससे पहले नहीं हटता, आप कितनी भी report कर लो, कितने भी mail कर लो, कुछ नहीं पढ़ता, आपका account grow भी करता है आपकी deals video viral भी होता है, इससे आपका account को कोई भी फरक नहीं पढ़ता है बट वहें पर, can't be recommended जो नीचे लिखा होता है, इसके सामने error आता है, तो ये होती है recommendation guidelines, अगर ये आपके account पे लगा हुआ है, can't be recommendation, इसको recommendation guidelines बोलते है, इसके सामने अगर error आ रहा है तो समझ लो, 90 दिन के लिए आपका account बरबाद हो गया है recommendation guidelines, जो नीचे वाली होती है, can't be recommended, ये recommendation guidelines है, ये पूरे 90 दिन के बाद हडते है, 90 दिन के अंदर आपके account पर कोई भी deals viral नहीं होती, इसके अलवा आपके followers भी decrease होते है, आपके followers increase नहीं होते है, आपका account बिलकुल भी grow नहीं होता, account की growth बन हो जाती है और जैसे ही 90 दिन पूरे हो जाते है recommendation guidelines हट जाता है और जैसे recommendation guidelines हट जाता है तो आपका account grow करना start कर देता है, आपकी deals इस वीडियो पर views भी अच्छाता है, reals viral भी होता है followers भी increase होते है तो 90 दिन के लिए आपका account बरबाद होता है recommendation guidelines है लेकिन जो उपर remote content है इससे आपका account पर कोई भी फरक नहीं पड़ता है इसकी tension आप बिलकुल भी ना ले यह जो reality थी मैंने आपको बता दी है अगर यह हम request करते है Instagram से request का option आप सभी को मिलता है community guidelines पर click करके request का option आता है, review में जाता है review में अगर वो बोल लेता है, आप गलत हो तो उसके बाद यह नहीं हटती, अपने expired time पर ही हटती है जो can't be recommended होती है यह 90 दिन के बाद हटती है और उपर जो यह remote content है यह community guidelines यह पूरे एक साल बाद हटती है तो इस तरह से आपकी यह problem सोल होगा इसके अलावा और कोई trick है ही नहीं आप कितना ही research कर लो, कितनी वीडियो देख लो कितना ही अपना time waste कर लो यह अपने expire time पर ही remove होता है और 90 दिन के लिए आपसे invite collaborator feature भी ले लिया जाता है और आप live भी नहीं कर पाते और monetization जितने भी tools है वो भी बन हो जाते है तो 90 दिन के बाद आपको monetization tools है वो भी eligible हो जाते है और recommendation guidelines रटने के बाद आपको live भी आप पहुँच पाते हो live तो देखो अगर आपके account पर community guidelines लगता है 30 दिन के लिए बन होता है 30 दिन के बाद आपको live मिल जाता है इसका अलावा 30 दिन के बाद आप live करना लगतो and invite collaborator feature भी मिल जाता है and channel को subscribe करके bell icon को always miss करताना AC और video देखने के लिए